वेलकम सुटूटन्स अफ एफिया सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ थर्ड के इस टॉपिक जुरिश्टी के पार्ट नमर त्री के साथ मैं मुफ्तार सराब के साथ मुखादी भूतों बात करते हैं पार्ट नमर त्री की उमीद है कि आप इसको पसंद करेंगे इसके बाद civil laws ऐसे cases जिनमें F.I.R. lodge नहीं होता है यह कौन से टाइप के यह cases होते हैं जैसे disputes land disputes रहते हैं परचेजियों का आप goods के हवाले से कोई पंगा आपके साथ दुकांदार के साथ हो गया आप उसने महंगा दिया या ठीक है sir rent matters रहते हैं divorce matters रहते हैं यह सारे civil cases होते ह हैं और इनके साथ deal करने वाले laws civil laws कहलाए जाते हैं और इसमें क्या होता है कि एक बाज़ापता एक अरजी दाइल की जाते हैं पेटिशन दाइल की जाती हैं court में parties के तरफ से ठीक है sir और उसके बाद court decision देता है जैसे अगर land dispute है तो उसमें देखते हैं कि कौन हग दार है त अगर यह tenant और इसके दर्मियान landlord के दर्मियान कोई problem है तो उसी हिसाब से जो है civil law को enforce करके या इनको इस्तेमाल करके court जो है judgment देते हैं इसमें हम अगर हम बताएं कि every citizen has a right to justice, get the justice to the courts और हर किसी, हर किसी इंसान, हर किसी citizen का यह हग बनता है कि वो अपना हग हासिल करें through courts नहीं मिलता है, तो fundamental rights के हवाले से भी हम बात करेंगे कि किस तरसे यह court जो है एक अच्छा खासा role play करते हैं, citizens के fundamental rights के लिए, लेकिन एक problem है सर्थ, हमने बहुत सारी बातें की, civil laws, criminal laws, civil cases, criminal cases, court, judiciary, justice, वगएरा, लेकिन बाई साब एक problem है महाँ पर, हिंदुस्तान में, एक ब majority of Indians जो है, वो बहुत सारे गरीब, बहुत गरीब हैं से, उनके पास पैसा नहीं है, और legal procedure जो होता है, किस में, judiciary system में, legal procedure जो है, इसमें बहुत सारा पैसा लगता है और बहुत सारा time भी consume करता है, it takes lots of time and it also is the reason for wastage of too much of money, ये बहुत सारा पैसे जाया कर देता है, और गरीव ये कि वो justice हासिल करना, उनके लिए court के जिरे से, मुश्किल ही नहीं, नामुम्किन बन जाता है, तो इस हवाले से एक mechanism बनाया गया, 1980s में, Supreme Court नहीं decide कर लिया, यार हम तो बनाएंगे, गरीब लोगों को justice हासिल करना, आसान हो जाएगा, वो क्या था, PIL, जिसको P.I. बोलत for the poor and illiterate, करीब, कमजोर, पिछीडे हुए लोगों को इस mechanism के जिरे से, इस P.I.L. के जिरे से, public interest litigation system के जिरे से justice करना, आसान हो गया है, और ये एक lawsuit है, it brings, it brings, और contesting a lawsuit, ठीके, और इसमें कौन-कौन से issues होते हैं, या कौन-कौन से issues को ले के हम P.I.L. दाकिल कर सकते हैं, court मे pollution को ले के, terrorism को ले के, road safety, construction hazards, ये छोटे-छोटे, और society में इसे बहुत सार issues रहते हैं, जिनके लिए हम, या जिनके लिए हम P.I.L. दाकिल कर सकते हैं, ठीक है सर, और इसके अलावा जो areas हैं, जहां पर हम P.I.L. violation, P.I.L. कौन-file कर सकते हैं, human rights है, human rights के हवाले से, अगर आ आप, आपको लगता हैं कि government policy हमारे हक में नहीं है, तो उसकी लिए अप P.I.L. दाकिल कर सकते हैं, municipal authorities अगर public safety के हवाले से serious नहीं है, तो P.I.L. दाकिल कर सकते हैं, अगर किसी वज़े से कोई society, government, या group of people, हर religious rights को उसको violate कर रहे हैं, तो उसके हवाले से भी आप P.I.L. दा कर सकते हैं, कौन करेंगा P.I.L. दाकिल, अरे ये तो बात है न, खतरना के हाँ पर, any individual, कोई भी कर सकते हैं, any organization, कोई भी बड़ी organization, छोटी organization, P.I.L. दाकिल कर सकते हैं, high court में या supreme court में, हैं, किस के ब्याप में, on behalf of those whose rights are being violated, मतलब तो ये हैं, कि अगर वो बंदे, वो नहीं है, कि किस तरह से जेश्टर हासिल किया जा सकता है, एक आदमी, एक अकेला individual, या एक organization, उनकी तरफ से, कोट में, P.I.L. दाकिल, very good कर सकती हैं, अगर personally, वो उस system में, इन वालो, नहीं है, अगर वो interest खुद उसमें, नहीं हैं, ठीक हैं सर, मिडे मेल, अगर आप देख information जो हैं, गेन कर सकते हैं, तो फिलाल, मिडे मेल जो मिल रहा है, स्कूलों में, ये, इसी P.I.L. की ही, एक देन हमें मिलते हैं, इसके अलावा, common, जो for the common person, is access to court, is access to justice, अरे यार, ये बहुत important चीज़ है, एक common man, court के पास जाए, उसके लिए आसानी हो जाए, ये तो justice, उसक that work against the best interest of the common man, ये, उसके against में काम करते हैं, अगर हम देखें, लेकिन हम देखें, तो कुल मिलाकर हम बात ये कर सकते हैं, कि, जो courts रहते हैं, ये, जो judiciary system जो रहता हैं, ये हर एक चीज़ सामने रखे, हर एक चीज़ सामने रखे, हर एक चीज़ सामने रखे, जो best decision होता है, व की जाती हैं, लेकिन access to courts जो हैं, ये बड़ा लंबा चोड़ा किस्ता होता है, मैंने पहले कहा से, इसमें normally जो है, बहुत time लगता है, courts के decisions में, बहुत सारा समय लगता है, बहुत सारे time लगता है, और इसमें पैसा भी इनवालों हो जाता है, तो इस हवाले से एक term यहां पर in the history of Indian judicial system, क्यों मरने के बाद लोगों को justice मिला, अरे यारे तो बड़ी नाइनसाफी हैं, मैं कल ही एक video देख रहा था कहीं पर, वहां पर एक Indian जो film star था, एक director था, जो नूर जहां आपने movie देखी होगी, यहां पर मैं example आपको बताता हूं, नूर जहां को हिंदुस्तान में जो है, release होने के बाद उसको publicity नहीं मिली, तो फिर उसको पाकस्तान में उसको जो है, release करने के बारे में, शेख मुखतर जो थे, उसके producer वगरा, वो decide करता है कि वहां पर मैं उसको release करो, लेकिन एक बंदा उसके खिलाफ quote में अरजी दाखिल करता है, और उसकी वज़से जो ह ठीक है, तब तक शेख मुखतर इस दुनिया से चले गए थे, और जब उसको, उसके हक में आया कि आप release कर सकते हैं, you can release this movie, और जब वो release हुई, और नूर जहां movie जो थी, वो बहुत super duper hit हुई, और बहुत सादा पैसा कमाया, लेकिन ये justice तो मिला, लेकिन शेख मुखतर के मरने के बाद, लेकिन ये वही बात होगी न, justice delayed is justice denied, तो ये example में छोटी से यहाँ को यहाँ कर दे रहा हूं sir, इसके पास conclusion में अगर हम देखें, judiciary has played a very crucial role in the democratic country, किसी भी democratic country में, judiciary बहुत ज़्यादा important role play करती है, ये सबसे ज़्यादा जो role play करती है, checking the power of executives and legislators, उनके power को check करना supervise करना, या उनको किसी भी सूरत में अपने powers का गलत इस्तेमाल करने ना दे ना, इसका conclusion बन जाता है, इसका main role बनता है, as well as in protecting the fundamental rights of citizens, क्योंकि ये fundamental rights बुनियाली हुकूक जो है, citizens के, ये बहुत important है, किसी भी country में, एक citizen तब तक आच्छी तरह से एक बहतरीन जिंदेगी, त अगर तक उसको क्या बोलते है, fundamental rights जो है, वो ना मिले, तो इस fundamental rights को protect करने के लिए ये ही जुडिश्टी जो है, बनाए गई है, उमीर है आपको ये छोटी और मोटी बारते हैं, इस topic जुडिश्टी के हवाले से समझाई होंगी, अगरे वीडियो तक के लिए इजाज़त द एफी कुछ रहे, ये खुछ रहे, ललाफ चाफिज है